नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। झारखंड में स्वास्थ्य विभाग की ओर से एक बहुत बड़ी Vacancy निकल करके सामने आई है। राज्य के विभिन्न प्रकार के सरकारी अस्पतालों के लिए Vacancy है। मैं आपको बता देता हूं कि ये कंट्रेक्चुअल बेसिस का Vacancy होने वाला है। दो साल के कंट्रैक्ट पर आपको रखा जाएगा और अगर आपके कार्यों को संतोषजनक पाया जाता है तो आपका सेवा में विस्तार किया जा सकता है। किसी भी प्रकार का यहाँ पे परीक्षा होने वाला नहीं है, सीधा इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू बेसिस पर आपको जॉब में रखा जाएगा। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, इंटरव्यू का डेट भी आ चुका है। इंटरव्यू का डेट दिया गया है चार तीन दो हज़ार तेईस को रांची के रिम्स अस्पताल में आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन भर सकते हैं, क्या अर्हता मांगी गई है, किस प्रकार फॉर्म को फिल करना है और किस प्रकार आपको इंटरव्यू के लिए जाना है, सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। आप सभी को पता होगा किसी भी प्रकार का Vacancy रिलेटेड अपडेट आता है, चाहे वो छोटा से छोटा अपडेट हो, बड़ा से बड़ा अपडेट हो, किसी भी प्रकार का किसी भी जिले से Vacancy रिलेटेड अपडेट आता है, आपको तुरंत से उसका वीडियो हमारे चैनल पर देखने को मिलता है। तो चलिए डायरेक्टली नोटिस पे चलते हैं और देखते हैं किस प्रकार आपको फॉर्म फिल करना है, क्या क्या अर्हता मांगी गई है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, ऑफिशियल नोटिस पर हम लोग आ चुके हैं। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के द्वारा ये निकाला गया है। राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालयों के विभिन्न विभागों में शैक्षणिक संवर्ग के प्राध्यापक एवं सह प्राध्यापक के रिक्त पदों पर संविदा के आधार पर यहाँ पे सेवाएं प्रदान करने हेतु यहाँ पे रिक्तियां निकली है। चलिए पूरा डिटेल में जानते हैं। स्वास्थ्य प्रशिक्षा, स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड के नियंत्रणाधीन शहीद निर्मल महतो चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल धनबाद, एमजीएम चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल जमशेदपुर, फुलो झानो चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल दुमका, मेदिनी राय चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल पलामू तथा शेख भिखारी चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल हजारीबाग के विभिन्न विभागों में विभागवार प्राध्यापक के रिक्त पदों में वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से संविदा के आधार पर सेवाएं प्राप्त करने हेतु आवेदन यहाँ पे आमंत्रित किए जाते हैं। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, झारखंड के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग सरकारी अस्पताल का नाम दिया गया है जहां पे Vacancies है। झारखंड के कोई भी छात्र किसी भी जिले से भर सकते हैं, अदर स्टेट के भी स्टूडेंट यहाँ पे भर सकते हैं। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, प्राध्यापक और सह प्राध्यापक को अलग अलग बांट दिया गया है, सभी की रिक्तियाँ दिया गया है। रिक्ति unreserved S T S C B C जो भी आपका कैटेगरी है उस हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। Unreserved S T S C B C सभी को अलग अलग कैटेगरी में दिया गया है। सबको अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं। मैं टोटल बता देता हूं। देखिए टोटल जो यहाँ पे Vacancy है 72, यहाँ पे टोटल Vacancy निकल करके सामने आई है, जो कि बहुत अधिक Vacancy होती है। अर्हता क्या मांगा गया है, चलिए देखते हैं। अर्हता जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, प्राध्यापक एवं सह प्राध्यापक के पद पर संविदा के आधार पर सेवाएं प्राप्त करने हेतु एमसीआई और एमएससी के द्वारा निर्धारित योग्यता एवं वांछित अनुभव लागू होगा। एमसीआई और एनएमसी के द्वारा जो भी निर्धारित योग्यता है उसको यहाँ पे लागू किया जाएगा। जो योग्यता है उसको नीचे जो फॉर्म दिया गया उसमें दिया गया है, हम लोग डिटेल में देखेंगे। चयन का आधार देखिए, वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर यहाँ पे चयन होने वाला है। संविदा के आधार पर सेवाएं प्राप्त करने हेतु गठित चयन समिति के द्वारा यहाँ पे इंटरव्यू लिया जाएगा और इस प्रक्रिया के अंतर्गत तत्संबंधी अभिलेखों की जांच की जाएगी। तदनुसार विभागवार रिक्ति के विरुद्ध चयनित अभ्यर्थियों के नाम अनुशंसा की जाएगी। पहले इंटरव्यू लिया जाएगा, सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद आपको रिक्तियों के हिसाब से आपका लिस्ट जारी होगा और उसके हिसाब से चयनित अभ्यर्थियों के नाम यहाँ पे दिए जाएंगे। यहाँ पे कुछ नियम और शर्तें दिए गए हैं, चलिए देखते हैं। प्राध्यापक एवं सह प्राध्यापक के पद पर संविदा के आधार पर सेवाएं प्राप्त करने के लिए एमसीआई और एनएमसी के द्वारा निर्धारित जो भी योग्यताएं हैं और जो भी अनुभव है उसको यहाँ पे लागू किया जाएगा। चिकित्सा महाविद्यालय के विभिन्न पदों में प्राध्यापक एवं सह प्राध्यापक के पद पर संविदा के आधार पर पद धारकों को समय समय पर वित्त विभाग द्वारा दिए गए परामर्श के अनुरूप मानसिक मानदेय यहाँ पे दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त अन्य कोई भत्ता या फिर सुविधा नहीं दी जाएगी। चिकित्सा महाविद्यालय के विभिन्न विभागों में प्राध्यापक एवं सह प्राध्यापक के पद पर संविदा आधारित सेवाएं अधिकतम दो वर्ष के लिए रखा जाएगा और दो वर्ष के बाद प्रोन्नति जो पहले हो तक अथवा सत्तर वर्ष की आयु तक होगी। ठीक है, दो वर्ष कंप्लीट हो जाने के बाद आपके परफॉर्मेंस का मूल्यांकन किया जाएगा। अगर संतोषजनक पाया जाता है तो एक बार में एक वर्ष के लिए आपका सेवा का विस्तार किया जाएगा। तो इतने सारी चीज़ों को आप देख लीजिएगा। यहाँ पे पेमेंट की बात करें तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, वित्त विभाग के द्वारा प्राप्त परामर्श के आधार पर मंत्रिपरिषद द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार संविदा राशि निर्धारण के संबंध में विभागीय संपर्क चार सौ सात नौ दिनांक दो नौ दो हज़ार इक्कीस के आलोक में प्राध्यापक के पद पर नियुक्त करने के लिए मानदेय दो लाख पचास हज़ार यहाँ पे दिया जाएगा और सह प्राध्यापक के लिए दो लाख रुपया यहाँ पे मानदेय तय की गई है। विभाग का नाम यहाँ पे दिया गया है, कौन कौन सा विभाग में रिक्तियाँ आई है और यहाँ पे पद दिया गया है, दिनांक यहाँ पे दिया गया है, कब इंटरव्यू होने वाला है। चार तीन दो हज़ार तेईस को यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। कहाँ इंटरव्यू होगा? Walk in interview RIMS Ranchi के प्रशासनिक भवन साढ़े ग्यारह बजे से यहाँ पे इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, उम्मीदवार जो भी हैं, इच्छुक उम्मीदवार वेबसाइट www.jharkhand.gov.in/health के अंतर्गत रिक्वायरमेंट पर दिए गए आवेदन पत्र में अंकित सभी वंचित सूचनाएं पूर्ण रूपेण भरकर सभी मूल प्रमाण पत्रों की स्व प्रमाणित छायाप्रति एवं मूल प्रमाण पत्रों के साथ वॉक इन इंटरव्यू आयोजन की तिथि पर समय में भाग लेंगे। इसी फॉर्म को कहीं भी भेजना नहीं है, आपको फॉर्म फिल करके जो भी रिक्वायरमेंट मांगी गई है, आपने जो भी प्रमाण पत्र दिए हैं उसका स्व अभिप्रमाणित छायाप्रति के साथ मूल प्रमाण पत्रों के साथ जो वेन्यू दिया गया है वॉक इन इंटरव्यू पर, वहाँ पे आपको पहुँचना है। ठीक है, चलिए मैं फॉर्म दिखा देता हूँ कौन सा फॉर्म है। उस फॉर्म को जाकर के यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, W W W dot Jharkhand dot G O V dot in slash health से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर Telegram में मैं उस फॉर्म को डाल दूंगा।
इस प्रकार का फॉर्म आपका डाउनलोड होगा, जाकर के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैं Telegram में डाल दूंगा, Telegram चैनल को ज्वाइन करके रख लीजिएगा। इस प्रकार का आपको फॉर्म डाउनलोड करना है। इसमें जो भी जानकारियाँ मांगी गई है उसको स्वहस्तलिखित स्वहस्ताक्षरित यहाँ पे फोटो चिपकाना है और खुद से इन जो भी रिक्तियाँ दी गई है यहाँ पे भरना है। और जो भी क्वालिफिकेशन मांगा गया है जैसे कि एमबीबीएस या फिर एमडी या फिर एमएस या फिर डीएनबी जो डिप्लोमा आदि जो भी डॉक्टरेट डिग्री होते हैं उन्हीं छात्रों के लिए Vacancy है, वे भर सकते हैं। इनमें से किसी भी प्रकार का डिग्री है तो आप इसे भर सकते हैं, ठीक है। इस फॉर्म को भर करके जिस दिन Interview होगा उस साथ में आपको लेके जाना है और जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं उसका छायाप्रति और साथ में उसका ओरिजिनल भी आपको साथ में लेकर के जाना है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी प्रकार जो भी Vacancies आते हैं उससे रिलेटेड अपडेट चाहते हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके रखें। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।